हेलो दोस्तों, आज मैं आपको पर्जेंट पर्फेक्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ हूँ पर्जेंट पर्फेक्ट उस बीते हुए समय को रिपर्जेंट करता है जो हमने कुछ समय पहले या अभी अभी पास किया है जैसे आपको आम खाने को दिया और आप आम खा चुके हैं जैसे मैं आम खा चुका हूँ, वह अस्कूल जा चुका है पतलो अभी वो था और अब वो जा चुका है तो इसके पहचानने की नियम है जिस sentence के last में आ है, यह है, यह है या चुका है, चुकी है, चुके हैं लगा रहे तो वह sentence present perfect का होगा इसके structure आई अब हम देखते हैं इसके positive structure है subject plus has या have plus b3 plus object अब आपके सामने यह होगी डुबिधा कि हम has का use कब करेंगे और have का use कब करेंगे तो आपको मैं बता देता हूँ I, we, you, they के साथ have का use करेंगे he, see, it, any name इनके साथ हम has का use करेंगे आईए अब हम आपको example बताते हैं जिससे आपकी confusion clear होगी जैसे इस image से आपको यह पता चल रहा है कि यह चाभी इसने अपनी गाली की जाभी खो दी है जैसे I have lost my key तो किसी भी sentence को बनाने के लिए आपको तीन चीज़े find करनी है subject, verb और object जैसे मैंने मेरी चाभी खो दी है last में E है मतलब यह present perfect का sentence है और इसके लिए हम subject पहले find करते हैं तो subject हुआ मैंने मतलब मैं तो subject I I के साथ मैंने आपको पहले ही बताया हम have का यूज़ करते हैं तो I have lose मतलब खोना verb का third found lost so I have lost object हो जाएगा मेरा चाभी my key so I have lost my key जैसे मेरा bag चुराया है या कि वह मेरा bag चुरा चुका है इसके लिए हम पहले subject find करेंगे इसके लिए verb find करेंगे और object subject किसने bag चुराया है उसने या वह तो subject मेरा he he के साथ हम has का use करेंगे still चुराना उसका verb third form stolen he has stolen an object my bag he has stolen my bag अब हाँ आपको next example लिखाते हैं जैसे आप देख सकते हैं इन्होंने अपना homework complete कर लिया है मतलब ये अपना homework पूरा कर चुके हैं last में चुके हैं मतलब ये percent perfect का sentence हुआ इसे बनाने के लिए हम subject verb और object find करेंगे subject मतलब हम लोग हम लोग का we we के साथ हम लोग have का use करेंगे we have verb पूरा करना complete उसका third form completed we have completed and object homework sentence complete we have completed homework next sentence में आप यहां देख रहे होंगे इनके हाथ में ये pencil थी ये जगडा कर रहे था और ये pencil तूट गई वे लोग pencil तोड़ चुके हैं या उन लोगों ने pencil तोड़ दिया है इसके लिए हम subject, verb और object find करेंगे subject हमारा वे लोग they they के साथ have break तूटना broken third form broken so they have broken the pencil next वे लोग teach सुन चुके हैं so they have listened speech अब ये कैसे sentence बना आपको मैं बता दूँ इसके लिए भी हम subject has या have plus verb और object इस sentence का यूज करेंगे तो हम subject, verb और object पहले find करते हैं subject हमारा है they they के साथ have listen मतलब सुनना first form इसका third form listen so they have listened object हमारा speech so they have listened a speech अब हम आपको एक चार्ट दिखाने जा रहे हैं जिससे आपके सारे confusion clear होंगे और आप ये समझ पाएंगे कि sentence में हम has have कैसे यूज करते हैं first person singular plural second person singular plural और third person plural के साथ हम लोग have का यूज करते हैं जैसे आप देख सकते है I have spoken English we have spoken English you have spoken English they have spoken English third person singular number he see it any time like sita, mohan, ram इनके साथ हम has का यूज करते हैं जैसे she has spoken English he has spoken English इनके negative form हम have या has के बाद not लगा कर करते हैं जैसे I have spoken English इसका negative form I haven't spoken English we have spoken English we have not spoken English she has spoken English she has not spoken English friends अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो लाइक करें सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के भी शेयर करें अगर आपके मन में कुछ डाउट्स हो कोई कुस्चन हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर पूछ सकते हैं सब्सक्राइब करें झाल झाल